इस यंत्र को मैंने बहुउपयोगिता वाला यंत्र बोला है, क्योंकि इसके बहुत सारे यूज़ हैं। इसके यंत्र, इस यंत्र के द्वारा आप बहुत सारे कार्यों की सिद्धि कर सकते हैं। एक यंत्र ही हज़ार काम कर सकता है, इतना चमत्कारी यंत्र है ये। तो आइए जानते हैं इस यंत्र की विशेषता और आपको बताते हैं इससे आपके कौन-कौन से ऐसे ज़रूरी काम हैं जो चुटकियों में सिद्ध हो सकते हैं। लेकिन इसको विधि विधान से बनाना पड़ता है और इसकी कुछ प्रक्रिया है जिसको आपको ध्यान रखना चाहिए। Hi everyone, my name is doctor Uma Shree. मेरे चैनल में हमेशा आपका स्वागत होता है। आज भी आपका स्वागत बड़े मन से करती हूँ। आशा करती हूँ मेरे सब्सक्राइबर सुख भोग रहे होंगे। परमात्मा उनको सदैव सारे सुख देवे, यही मेरी ब्लेसिंग्स उनके लिए होती है। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल डॉक्टर उमाश्री को सब्सक्राइब करिए, बेल बटन दबाइए और ऑल पर क्लिक करिए, जिससे ऐसी ही बेहतरीन जानकारी आपको भविष्य में भी मिल सके, क्योंकि मैं और बहुत सारे वीडियो आपके लिए लेकर आने वाली हूँ जो आपको तरह-तरह से फ़ायदा पहुँचाएंगे। तो सब्सक्राइब करना तो बनता है, जिससे कोई भी जानकारी भविष्य में आपसे मिस ना हो। तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन दबाइए और ऑल पर क्लिक करिए, जिससे इसी तरह की जानकारी भविष्य में आपको प्राप्त हो सके। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। मित्रों, ये multipurpose यंत्र है। इस यंत्र के प्रयोग से, मतलब ये नंबर तो आपको यही लिखना है जो इसमें लिखे हैं, देखिए ऊपर से नीचे तक, आठ तीन चार एक पाँच नौ छः सात दो। बाएं से दाएं देखिए, आठ एक छः तीन पाँच सात चार नौ दो। यंत्र एक पर फोकस करती हूँ, आप नोट कर लीजिए। आशा है आपने यंत्र ठीक से देख लिया होगा और इस यंत्र को बनाने में आपको क्या-क्या सावधानी रखनी है, आइए उस पर चर्चा करते हैं। ये यंत्र बहुत सी चीज़ों में काम में आता है। इस यंत्र के द्वारा मारण प्रयोग, शांति कर्म, वशीकरण, आकर्षण, शत्रु का नाश, विवादों में जीत, मतलब कई काम आपके सिद्ध हो सकते हैं। धन संपदा भी आप आकर्षित कर सकते हैं। तो आइए कैसे क्या करना है जानते हैं। तीनों लोकों में सबका प्रिय बनना आकर्षण की श्रेणी में आता है। इसके आकर्षण के कई प्रयोग हैं। एक प्रयोग आपको बताती हूँ। गुरुवार के दिन या रात को गोरोचन, तगर और घी मिलाना है आपको। उसकी स्याही बनानी है। अनार की कलम लेनी है और भोजपत्र पर यंत्र लिखना है।
ये यंत्र जिसको आपको आकर्षित करना है, जिसका आकर्षण पैदा करना है या जिसके मन में अपने लिए आकर्षण पैदा करना है, उसका नाम, एड्रेस और पिन कोड और शहर का नाम लिखें और इस यंत्र को जहाँ वो रहता है उस मकान में आपको गाड़ना है। जहाँ वो सोता है वहाँ भी गाड़ गाड़ सकते हो, लेकिन कच्ची ज़मीन होनी आवश्यक है। तो कच्ची ज़मीन तो आजकल आपको मिलेगी नहीं, तो घर के ही किसी कोने में आप गाड़ दीजिए, उसको प्रभावित कर सकेंगे आप और आकर्षण आपके आपके लिए पैदा होगा। इस यंत्र को शत्रु नाश के लिए भी आप काम में ले सकते हैं। इसके लिए आंकड़े का पत्ते का रस लेना है और आंकड़े को के पत्ते पर ही आपको इस यंत्र को लिखना है। इस यंत्र को शत्रु के घर में किसी भी जगह गाड़ दीजिए, शत्रु का नाश हो जाएगा। इस यंत्र को आप हल्दी से लिखें और दो पत्थरों के बीच में दबा दें, इससे शत्रु का स्तंभन होता है। शत्रु के दरवाजे पर इस यंत्र को आप गाड़ देते हैं तो उसके घर में झगड़ा चालू हो जाता है। ये इतना चमत्कारी यंत्र है। ये यंत्र जो है पंच तत्व का प्रतीक है। इस यंत्र को बहुउपयोगी इसीलिए कहा गया है कि ये एक ही यंत्र कई प्रयोग में काम में आता है। तो इसके आप जिस चीज़ की ज़रूरत है आपको ये काम में लीजिए और इसके चमत्कार देखिए। मुझे कमेंट सेक्शन में आके बताइए कि इस यंत्र से आपको कितना लाभ हुआ। लाभ तो निश्चित रूप से होगा, लेकिन कुछ लोग कुछ गलतियां कर देते हैं या उनको भ्रम रहता है या विश्वास नहीं होता कि ऐसी भी कोई विद्या होती है क्या, तो उनको डाउट रखते हैं घर मतलब मन में, तो डाउट से कोई काम भी उनका बनता नहीं है और निष्फल हो जाता है। जो लोग पूरे विश्वास के साथ, पूरे जोश जोश के साथ ये यंत्र बनाएंगे उनको ही फ़ायदा होगा। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो ज़रा सा भी हेल्पफुल रहा हो तो लाइक करना, शेयर करना। मेरे यूट्यूब पर चार हज़ार से भी ज़्यादा वीडियो हैं जिनको आप देख सकते हैं। यूट्यूब पर डॉक्टर उमा श्री टाइप करना पड़ेगा आपको, मेरे वीडियो आपके सामने आ जाएंगे जो तरह तरह से आपको लाभ की प्राप्ति कराएंगे। तो आज का मैं वीडियो समाप्त करती हूँ मित्रों, बहुत बहुत धन्यवाद।